नमस्कार, Hindi Animation Tutorial में 3D Max tutorials part 52 में आपका स्वागत है। इस tutorial सीरीज में हम इस एलियन कैरेक्टर का texturing सीखेंगे। 3ds Max character को Photoshop में कैसे इंपोर्ट करते हैं ये भी हम जान लेंगे। इसके साथ ही यूवी को कैसे रेंडर किया जाता है, Photoshop में हाईलाइट एंड शैडो किस तरह से अप्लाई किया जाता है और Photoshop में 3D मोड से फ्लैट शेडेड मोड पे कैसे काम किया जाता है, इन सब चीज़ों के बारे में जान लेंगे। तो चलो सबसे पहले हम यहाँ पे एक बॉक्स क्रिएट करते हैं। एक मीडियम साइज बॉक्स में यहाँ पे क्रिएट करता हूँ। अब पर्सपेक्टिव व्यू में जूम इन होने के लिए मैं कीबोर्ड पे Alt W की प्रेस करता हूँ। अभी मैं यहाँ पे आपको अनरैपिंग के बारे में समझाना चाहता हूँ। मान लो कि आपके जन्मदिन पे आपके गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड ने आपको एक बॉक्स गिफ्ट किया है जो पूरी तरह से गिफ्ट रैपिंग से लेस है, और जब आप उसको गिफ्ट रैपिंग से बाहर निकालते हो तो एक चीज आप नोटिस करते हो कि उस गिफ्ट रैपिंग को बॉक्स का शेप आया हुआ रहता है। अभी मान लो कि कुछ कारणों से यही गिफ्ट आपको दूसरे को फॉरवर्ड करना पड़ रहा है, तो आप इसी गिफ्ट को उसी गिफ्ट रैपर में लपेट के नया लेबल लगा के दूसरे को फॉरवर्ड कर दोगे। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि गिफ्ट वही है, रैपर भी वही है, लेकिन उसको अलग ढंग से दूसरे लेबल के साथ रैप किया जा रहा है। तब इसी गिफ्ट की पहचान बदल रही है। और यही रैपिंग और अनरैपिंग मेथड अगर 3ds Max में लाएंगे तो उसे यूवी रैपिंग और यूवी अनरैपिंग इस नाम से जाना जाएगा। यूवी दरअसल हमारे 3D मॉडल का 2D रिप्रेजेंटेशन रहता है और यूवी का सिंपल मतलब है 2D, टू डायमेंशंस। ठीक है, तो मैं अब यहाँ पे UV एडिटर को ओपन करता हूँ। इसके लिए हमें मॉडिफायर टैब पे क्लिक कर मॉडिफायर लिस्ट में से अनरैप UVW ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, अभी यहाँ पे हमें काफी ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं और जैसे हम UV एडिटर को ओपन करेंगे तो वहाँ पे भी काफी ऑप्शंस रहने वाले हैं। आपको यहाँ पे सिर्फ ये समझना है कि सबसे पहले वाला वर्टेक्स है, फिर इसके बगल वाला एज और सबसे अंतिम में पॉलीगॉन। अब इस पहले वीडियो में तो मैं ये सारी चीजें आपको नहीं एक्सप्लेन कर सकता, पर मैं ये यकीन के साथ कह सकता हूँ कि जो सब्सक्राइबर्स इस tutorial सीरीज को फॉलो करेंगे वो अंत में ये सारे ऑप्शंस के बारे में जान लेंगे। फिलहाल आपको इन तीनों को अच्छे से ध्यान रखना है, पहला वाला वर्टेक्स, सेकंड वाला एज और लास्ट वाला पॉलीगॉन। तो अब मैं आपको UV एडिटर के बारे में थोड़ा समझा देता हूँ। दरअसल UV एडिटर के मदद से अपने ऑब्जेक्ट का थ्री डायमेंशनल सरफेस हम टू डायमेंशनल में देख पाते हैं और उसे एडिट भी कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। और जैसे ये ओपन होता है वैसे ही आपको यहाँ पे बहुत सारे टैब दिखाई देंगे, लेकिन ये जितना कॉम्प्लिकेटेड लगता है उतना है नहीं। मैं आपको समझा देता हूँ। अब जो ये एरिया हमें दिखाई दे रहा है, ये पूरा एरिया, इसे हम वर्क स्पेस कहते हैं, जहाँ पे हम अपने 3D ऑब्जेक्ट का 2D रिप्रेजेंटेशन बना सकते हैं। इसके अलावा इस 3D ऑब्जेक्ट का यूवी सरफेस हम यहाँ पे ट्विक कर सकते हैं। तो अभी हम सिंपल तरीके से इस क्यूब को यहाँ पे अनफोल्ड करके देखते हैं।
तो इसलिए मैं UV Editor के मैपिंग मेनू पे क्लिक करता हूँ। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, पहले हमें यहाँ पे पॉलीगॉन ऑप्शन को ऑन करना है। ओके, अब मैपिंग पे क्लिक कर फ्लैटन मैपिंग को सिलेक्ट करना है। फ्लैटन मैपिंग से ये होता है अपने 3D object के सारे फेसेस पेपर की तरफ फ्लैट हो जाते हैं, जिन्हें बाद में हम Photoshop में ले जाके अपने तरीके से पेंट कर सकते हैं। हो सकता है कि ऑर्गेनिक शेप्स के लिए हमें इसके साथ ये जो दो अन्य ऑप्शन है उनका उपयोग करना पड़ सकता है, और अर्थात ये हम बाद में देखने वाले हैं जब हम एलियन को टेक्सचर करेंगे, लेकिन अभी आपको समझाने के लिए मैं फ्लैटन मैपिंग पे क्लिक करता हूँ और जो भी डिफॉल्ट ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं इन्हें ओके करता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे देखिएगा UV Editor में हमने पॉलीगॉन मोड को सिलेक्ट किया हुआ है। जैसे ही सिलेक्टेड Polygon Objects के सरफेसेस हम व्यूपोर्ट में हाईलाइट करते हैं तो उसका रियल टाइम अपडेट हमें UV Editor में से भी दिखाई देता है। इसका मतलब सीधे तौर पे यह है कि इन यूवीज को अगर हम Photoshop ले जाते हैं, इसके ऊपर काम करते हैं, डिजाइन अप्लाई कर देते हैं और फिर वापस इसे 3D software में ले आके इस बॉक्स के ऊपर रैप करेंगे तो स्वाभाविक रूप से इस बॉक्स को उस डिजाइन की शक्ल और सूरत प्राप्त होगी। ठीक है दोस्तों, तो इस चीज को हम यहाँ पे प्रैक्टिकल कर देखते हैं। इसके लिए मुझे इन यूवीज को रेंडर कर Photoshop ले जाना होगा। अगर आप Photoshop के लिए नए हो तो मैं आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप हमारी Photoshop tutorials फॉलो करें ताकि आपकी Photoshop सॉफ्टवेयर के बारे में आइडिया क्लियर हो। Photoshop tutorial लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन में पा सकते हो। ठीक है, तो अब हमें इन यूवीज को Photoshop ले जाना है। इसके लिए मैं टूल्स ऑप्शन में से रेंडर UVW टेम्पलेट पे क्लिक करता हूँ। ये आपको टूल्स ऑप्शन में सबसे लास्ट में मिलेगा। अब यहाँ पे आपको और अधिक ऑप्शंस मिल रहे हैं। जैसे यहाँ पे ये सबसे पहली फील्ड हाइट एंड विड्थ दिखाती है। अगर ये चीज़ हम गेम के लिए डेवलप कर रहे हैं तो हम इसे 1024 बाय 1024 या 512 बाय 512 हाइट एंड विड्थ में रख सकते हैं। अब आगे है शो ओवरलैप। अगर हमारे यूवीज एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप है और हम इसे रेंडर कर लेते हैं तो इस ऑप्शन के मदद से हमारे फाइनल रेंडर आउटपुट में रेंडर मार्क्स दिखाई देंगे। फिलहाल के लिए इसकी हमें जरूरत नहीं है, लेकिन आगे जरूरत पड़ सकती है। अब हम स्टीम एजेस की बात करते हैं। स्टीम एजेस का कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसका मतलब जब भी हमें रेंडर आउटपुट मिलेगा उसकी एजेस इस कलर के अकॉर्डिंग रेंडर होगी। तो यहाँ पे हम इसे ग्रीन ही छोड़ देते हैं और रेंडर यूवी टेम्पलेट पे क्लिक करते हैं। तो ये रही हमारी रेंडर इमेज। अगर मैं माउस के स्क्रॉल बटन से इसे जूम इन करता हूँ तो ये ग्रीन एजेस हमें रेंडर होते हुए यहाँ पे दिखाई देती है और ये जो रेक्टेंगल्स है वो दरअसल हमारे यूवीज है। ठीक है, तो इस फ्लॉपी डिस्क के आइकॉन पे क्लिक कर इस रेंडर इमेज को हम अपने कंप्यूटर में सेव कर लेते हैं। इस फाइल को हम यूवीएस फाइल के नाम से सेव करेंगे। तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ यूवीएस और इसका जो फाइल फॉर्मेट है वो हमें जेपैक रखना है, ठीक है, जेपीजी। तो uvs.jpg नाम की फाइल मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव करता हूँ। इस इमेज कंट्रोल पैनल को ओके करें। तो अब इस डेस्कटॉप पे सेव हुए फाइल को हम Photoshop में ओपन करेंगे। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पे पॉज करता हूँ। अब नेक्स्ट हम Photoshop में मिलते हैं, ठीक है।
जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमने Photoshop में इस इमेज को ओपन कर लिया है। और जैसे पहले मैंने आपको बताया था कि ये जो रेक्टेंगल्स है ये है यूवी मैप्स जो हमारे 3D ऑब्जेक्ट को 2D में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं इस चीज को आपको ये बिल्कुल प्रैक्टिकल वे में समझाता हूँ। तो मैं कीबोर्ड पे बी की प्रेस कर ब्रश सिलेक्ट करता हूँ। इस कलर आइकॉन पे क्लिक कर आपको जो चाहिए वो कलर आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। अब हम हर एक यूवी पे एक नंबर ड्रॉ करेंगे। जैसे मैं यहाँ पे एक नंबर ड्रॉ कर रहा हूँ, ओके, फिर दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर और छः नंबर। अब मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल एस की प्रेस कर इसे सेव कर लेता हूँ। ठीक है, अब हम वापस 3ds Studio Max में चल देखते हैं। यहाँ पे पहले वाले सारे ऑप्शन सब बंद कर देते हैं। अब मैं कीबोर्ड पे M की प्रेस कर Material एडिटर ओपन करता हूँ। इस Material एडिटर के मदद से हम इस क्यूब पे वो इमेज रीअप्लाई कर देख सकते हैं और इससे हमें भी ये UV Mapping क्या होता है इसकी आइडिया आ जाएगी। बाय डिफॉल्ट ये स्लेट Material एडिटर ओपन होगा। ये actually node based material editor है और इसके कुछ ऑप्शंस काफी एडवांस है, लेकिन हम यहाँ पे कॉम्पैक्ट Material एडिटर ओपन करने वाले हैं क्योंकि कॉम्पैक्ट Material एडिटर से अगर आप कंफर्टेबल हो जाते हो तो नोड बेस्ड Material आप आसानी से सीख पाओगे। तो मोड में से हम कॉम्पैक्ट Material एडिटर सिलेक्ट करते हैं। मैक्स के जितने भी पुराने वर्जन है उसमें कॉम्पैक्ट Material एडिटर का इस्तेमाल करके ही texturing दिया जाता था, इसलिए अगर कोई पुराना वर्जन यहाँ पे यूज कर रहा है तो उसके लिए गुड न्यूज है। और जो हमारे ब्रांड न्यू स्टूडेंट है जिन्होंने 2012 के बाद ही 3D Max सीखना शुरू किया है उनके लिए ये तरीका थोड़ा सा पुराना हो सकता है, लेकिन ये क्लासिक तरीका है। ठीक है, तो इस पहले Material स्लॉट को सिलेक्ट करके असाइन Material टू सिलेक्शन इस बटन का प्रयोग कर हम इस Material को ऑब्जेक्ट पे अप्लाई करते हैं। Show shaded material in viewport ये बटन एक्टिव होना चाहिए, तभी हम ऑब्जेक्ट पे अप्लाई किया गया हुआ Material व्यूपोर्ट में देख सकते हैं। अब मैप्स के बारे में जान लेंगे। अब हमें डिफ्यूज के सामने नन टैब है उस पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे भी एक डिफ्यूज नन देख पा रहे हो और यहाँ पे भी, तो दोनों में से किसी एक पे क्लिक करें और फिर बिटमैप पे क्लिक करें। अब यहाँ पे जो डेस्कटॉप पे हमने यूवी सेव कर रखा है उसे ओपन करते हैं। अब इस स्लॉट को ऑब्जेक्ट पे अप्लाई करने से हम यहाँ पे वही वन टू थ्री नंबर वाला टेक्सचर देख पा रहे हैं और बिल्कुल उसी तरह जिस तरीके से हमने इसे Photoshop में प्लान किया था। आपको चाहिए तो और एक बार UV Editor ओपन करें और हर एक फेस को यहाँ पे सिलेक्ट कर देखे। Photoshop में पेंट किए गए हुए नंबर और यहाँ पे सिलेक्टेड यूवी पॉली दोनों एक दूसरे में अच्छे से सिंक हो रहे हैं। एलियन कैरेक्टर को पेंट करने से पहले इस बेसिक texturing मेथड को आपको समझना होगा। इसके अलावा आपको texturing कंसेप्ट क्लियर होने के लिए कुछ ज्यादा tutorials देखने हैं तो अपने चैनल में से material, material map, UV mapping और Robot Texturing ये tutorials आप फॉलो करें। इन सारे tutorials की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तो नेक्स्ट tutorial में हम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक हैंडल करने वाले हैं, वो है हमारे एलियन हेड को अनरैप करना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट tutorial में। अगर आपको ये tutorial अच्छी लगी तो इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो नेक्स्ट एलियन हेड अनरैपिंग, इनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में विस्तार से जान लेंगे, लेकिन इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। Hindi Animation Tutorial के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।